जैसे वायू तक्वा को शांट पकते हैं जी क्या बोला हमने तांडे के लोटे में रखा हुआ पानी पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए ये तांडे के लोटे में रखा हुआ पानी पीने का नियम उनके लिए है जिनको बहुत तकलीफ है शरीर में ऐसी जिसके कारण अंदर के शरीर में तामर की मात्रा कम हो गए है उनके लिए यह है माने हमको ऐसी कोई बीमारी हो गए जिस बीमारी में तावे की मात्रा शरीर में तावा होता है शरीर में सोना भी होता है शरीर में चाड़ी भी है शरीर में दोहा भी है ऐसे अठारे तब को हमारी शुट और ये सब मिट्टी से आए है मिट्टी से जो कुछ भी अंद पैदा होता है उसमें ये सब होते हैं हम उसे खाते हैं तो हमारे शरीर में आते हैं तो शरीर में तावे की मात्रा जब कम हो जाती है तो कई बीमारियां आती है उन میں से हेग बीमारी बतो जो आजकल बहुत आती है सिरके बाल जलोए बिलना यह जितने बाल ज़रने वाले मरीज हैं जिनको यह श कायत है कि हमारे बाल बहुत तूट रही है समझ लीजे शरीर में ताम परत्तु की कमी हो गई है माने दावे की कमी हो गई है कम हो गई है उसमें भी तामर कप तो कम हो जाता है उनके लिए बहुत अच्छा है कि तावे में रखा हुआ लोटे का पानी आपके हो लेकिन एक चीज हमेशा याद रखिए तावे के लोटे का पानी लगातार देल पी सकते बीच-बीच में उसको रोगना पड़ता है तीन मह महीने लगातार पी लिया अब एक महीने छोड़ दीजिए फिर एक महीने छोड़ दीजिए फिर तीन महीने पी लिजिए फिर एक महीने छोड़ दीजिए फिर तीन महीने पी लिजिए फिर ऐसे करके चलेंगे तभी उसके पढ़ना मच्छे आएंगे नहीं तो एक दूसरी कोई बीमारी लग गई तो आप फिर उसके लिए परिखाना